रसूले खुदा सुलेलाव आले वसलम ने इर्शाद फर्माया इल्म हासिल करना हर मर्द और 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 वाजिब है अल्ला दोस्त रखता है तालिब इल्म को अजीज नाजरीन सलामुन अलेकुम मैं हूँ सयद आसिया और आप सभी का इस्तिकबाल है चैनल विन के एक ऐसे शो में जिसका इंतिजार आपको बेश सबरी से रहता है जी हाँ नाजरीन जी तो मगर इल्म से एक ऐसा शो जिसमें हम आपसे पुछते हैं पाच पिल्कुल ही असान सवाल और उन पाच सवालों के सही जवाब आपको देने हैं जो भी ये पाच सवालों के सही जवाब सबसे पहले देता है हम उन तीन लोगों को नवासते हैं बहतरीन ही नाम से आए जानते हैं पिछले एपिसोट में पूछे गए थे पाच सवाल उन पाच सवालों के सही जवाब क्या है तो नाजरीन यह है सवालों की सही जवाब आपके टीवी स्क्रीन पर पहला सवाल था फातिमा इताते खुदावंदी में मेरी बहतरीन मददगार है यह जुम्ला किस ने किस से इर्षाद फरमाया इसका सही जवाब है इसका सही जवाब है जनाब जहरा सलाम अलेहा ने इमाम हसन अलेहिस सलाम से तीसरा सवाल था अर्बिक लफ्स दार के क्या मानी है इसका सही जवाब है घर चौदा सवाल था तुम हर्गिस नेकी तक नहीं पहुँच सकते जब तक अपनी पसंदीदा चीज में से राह खुदा में इन्फाक ना करो और जो कुछ भी इन्फाक करोगे अल्लह उसे बिलकुल बाग ख़बर है यह आय करीमा किस सूरे की आयत है हमारा पाच्वा सवाल था फातिमा अपने वालिद की मा है यह किस ने इर्शाद फरमाया इसका सही जवाब है रसूल अल्लाव आले वस्सल्म ने तो यह थे सवालों के सही जवाब आईए जानते हैं कौन है वो लखी विनर्स तो यह रहे विनर्स के नाम आपके टीवी स्क्रीन पर पहला इनाम जाता है सेद इमाद अब्बास प्यांगलोर का नाटका दूसरा इनाम जाता है मुहमद मोसिन सूरत वाला थाने तिसरा इनाम जाता है नास फात्मा न्यू डेली आप तीनों को चैनल विन के तरफ से बहुत-बहुत मुबारक बात पेश करते हैं अब नाजरीन हो जाए ये तैयार इस हफते पूछे जाने वाले पाच पिल्कुल ही आसान सवाल के लिए उससे पहले मैं आपको बता दू जवाब देने का सही तरीका क्या है पहले अपना नाम लिखे दूसरे अपने शहर का नाम तिस्टा अपना क्वांटेक नमबर और फिर प्यूछे गए पास सवालों के सही जवाब भेज दे आपको सही जवाब भेजना है इस वाच अप नमबर पे हमारा वाच अप नमबर है 9619667578 नाजिम लोट डॉन कर लीजे इस हफ़ते के सवाल ये रहे आपके टीवी स्क्रीन पर ये रहे इस हफ़ते के पास सवाल आपके टीवी स्क्रीन पर पहला सवाल है बेशक फात्मा जहरा सलामुल्ला अलेहा सिद्धी का और शहीदा है ये हदिस किस इमाम ने इर्शाद फरमाई दूसरा सवाल है जनाब जहरा सलामुल्ला अलेहा और उनके वालिद मेरे लिए फक्र है ये हदिस किस इमाम ने इर्शाद फरमाई तिसरा सवाल है फात्मा मेरे आखों का नूर है ये हदिस किस निर्शाद फरमाई चौता सवाल है शहजादी सलामला अलेहा ने किस चीज़ को तकब्र से बचने का जरिया करार दिया हमारा पाज़वा और आकड़ी सवाल है जनाब फात्मा जहरा सलामुल्ला अलेहा ने किस चीज़ को तस्कीय नफ्स और रोजी की ज्याददी का सबब करार दिया है इस हफ़ते के पास सवाल मैं फिर से धोराने जा रही हूँ ये रहे इस हफ़ते के पास सवाल आपके टीवी स्क्रीन पर पहला सवाल है बेशक फात्मा जहरा सलामुल्ला अलेहा सिद्धी का और शहीदा है ये हदिस किस इमाम ने इर्शाद फरमाई दूसरा सवाल है जनाब जहरा सलामुल्ला अलेहा और उनके वालिद मेरे लिए फक्र है ये हदिस किस इमाम ने इर्शाद फरमाई तिसरा सवाल है फात्मा मेरे आखों का नूर है ये हदिस किस ने इर्शाद फरमाई हमारा पाच्वा और आकड़ी सवाल है जनाब फात्मा जहरा सलामुल्ला अलेहा ने किस चीज़ को तस्कीय नफ्स और रोजी की ज्याददी का सबब करार दिया है इन्शालला अगले अपिसोड में आप तमाम नाजरें से फिर से मुलाकात होगी तब तक अब बने रहें चैनल विन के साथ शुक्रिया खुदा हाफिस